जिस लड़की के लिए सचिन ने तोड़ दी धर्म की दीवार, झेलना पड़ा परिवार का बहिष्कार। 19 साल बाद क्यों टूट गया वो रिश्ता जिसमें था प्यार ही प्यार। लंदन में मुलाकात, चोरी छिपे प्यार, दुनिया से लड़ाई, जलते हुए जम्मू कश्मीर के बीच दोनों ने शादी रचाई। जिसके लिए दुनिया से भिड़ गए सचिन, आज उस सारा से तलाक की नौबत क्यों आई? जी, rajasthan के पूर्व डिप्टी सीएम और congress कार्य समिति मेंबर sachin pilot की लव स्टोरी किसी सुनहरी प्रेम कहानी की तरह थी। शादी के बाद जब sachin pilot और सारा तब के superhit TV show Simi Grewal show में आए थे, तब पूरा देश इस जोड़ी का दीवाना हो गया था। हर कोई कहता था प्यार इसी को कहते हैं। परिवार के खिलाफ होने और धर्म की दीवार के बाद भी दो खूबसूरत युवाओं ने ऐसी शादी रचाई थी, ये हर जुबान पर उनके प्यार के ही चर्चे थे। लेकिन इस प्यार को नजर कैसे लग गई, ये तो हम जानेंगे ही, साथ ही ये भी जानेंगे कि आखिर कैसे परिकथा सरीखी प्रेम कहानी को नजर लग गई। rajasthan में साल 2018 में जब चुनाव हुए तो सारा कई चुनावी सभाओं में sachin pilot के साथ दिखी। उसके बाद जब वो उप मुख्यमंत्री की शपथ ले रहे थे तब भी सारा वहां अपने दोनों बेटों के साथ मौजूद थी। लेकिन दोनों के अलगाव की खबरें गुपचुप तरीके से साल 2017 के आसपास से आने लगी थी। उन्हें जानने वाले ये कहने लगे थे कि दोनों के रिश्ते में दरार आ चुकी है, दोनों अलग रहने लगे हैं। तब किसी ने इन बातों पर विश्वास नहीं किया था। इस बीच लगता है कि एक दो साल पहले दोनों ने गुपचुप तरीके से तलाक ले लिया। पहली बार अपने चुनावी एफिडेविट में sachin pilot ने इसका खुलासा करते हुए खुद को तलाकशुदा लिखा। आखिर क्या थी दोनों के बीच अनबन की वजह? हालांकि उससे पहले जान लेते हैं दोनों की लव स्टोरी की कहानी। साल 2004 में मकर संक्रांति का त्योहार गुजर चुका था। दिल्ली में ठंड जोरों पर थी। 20 कैनिंग लेन में गहमा गहमी थी। अगले दिन यहाँ एक ऐसी शादी होने वाली थी जिस पर सत्ता के गलियारों की खास नजर थी। 15 जनवरी को यह घर शादी का गवाह बना। दूल्हा थे sachin pilot और दुल्हन थी Sara adbullah. ये घर था दौसा से congress सांसद रमा पायलट का। लोग काफी कम थे, सुरक्षा बहुत ज्यादा। सारा के पिता जम्मू कश्मीर के पूर्व मुख्यमंत्री डॉक्टर Farooq Abdullah लंदन में थे। भाई उमर अब्दुल्ला एक बीमारी के इलाज के लिए दिल्ली के बत्रा हॉस्पिटल में भर्ती थे। यानी सारा पक्ष की ओर से किसी ने भी इस शादी में शिरकत नहीं की। असली वजह यह थी कि अब्दुल्ला परिवार शादी से खुश नहीं था। पिता और भाई ने शादी का बहिष्कार किया था। ये शादी अब्दुल्ला परिवार को मंजूर नहीं थी। जिस देश में रोज धर्म और जातियों के नाम पर तलवारें खींचती हों, उसमें यह शादी कुछ नहीं बल्कि बहुत अलग और खास थी, क्योंकि लड़का हिंदू था और लड़की मुसलमान। शादी हुई, सचिन और सारा पति पत्नी बन गए। शादी को अब 19 साल बीत गए। इस दंपति के दो बेटे हैं। sachin pilot ने उस लव स्टोरी में दिखाया था कि वो किस तरह अपने प्रेम के लिए जमाने से भी भिड़ सकते हैं। ये प्रेम कहानी इतनी आसान नहीं थी। सचिन और sara pilot ने शादी की राह में आई मुश्किलों का खुलासा करते हुए कुछ साल पहले एक टीवी शो में कहा था, हम दोनों के परिवारों में दोस्ताना था और मेल मुलाकातें होती रहती थी, लिहाजा हम दोनों एक दूसरे को बचपन से ही जानते थे। अब आपको बताते हैं ये प्रेम कहानी शुरू कब हुई। शादी के तीन साल से कुछ समय पहले सारा और सचिन दोनों लंदन में थे। किसी पारिवारिक कार्यक्रम में मिले थे। एक दूसरे के प्रति आकर्षण हुआ, नजदीक आए, रोमांच शुरू हुआ और यह भी कहा जाता है कि असल में दोनों करीब आए अमेरिका में पढ़ाई के दौरान। तब Sachin Wharton School of University of Pennsylvania से एमबीए कर रहे थे। सचिन तो तब एमबीए करके भारत लौट आए, लेकिन सारा की पढ़ाई कुछ बाकी थी। शादी के बाद सिमी ग्रेवाल शो में सारा ने कहा, हम दोनों फोन, मैसेज, ईमेल से एक दूसरे के संपर्क में रहते थे। फोन पर लंबी बातें होती थीं, बिल बहुत ज्यादा आ जाता था। दोनों ने महसूस किया कि वो एक दूसरे के लिए ही बने हैं। जब उन्हें लगा कि अब शादी कर लेनी चाहिए और ये बात घर में बता देनी चाहिए, तो उन्हें अंदाजा नहीं था कि परिवार में किस कदर इसका विरोध छिड़ जाएगा। सारा बोली, हम दोनों के पिता अच्छे दोस्त थे, लंबे समय से एक दूसरे को जानते थे, लेकिन दिक्कतें शुरू हो गईं। दोनों परिवारों में विरोध हुआ।
सब कुछ बहुत कठिन हो गया। ऐसा लगने लगा था कि शायद हम शादी नहीं कर पाएंगे। सचिन तो अपने परिवार को मनाने में सफल हो गए, लेकिन मेरे लिए बिल्कुल संभव नहीं हो सका। मेरे पिता और भाई दोनों ने लव मैरिज की थी। पिता ने कैथोलिक क्रिश्चियन महिला से शादी की थी तो भाई ने सिख से। मेरे घर में धर्म की कहीं कोई कट्टरता जैसा माहौल नहीं था, लेकिन पिता और भाई कोई रिश्ता कतई मंजूर नहीं था। मीडिया में तब यहां तक खबरें आई थी कि Farooq Abdullah शादी होने पर बेटी से रिश्ता तक तोड़ लेंगे। हालांकि अब्दुल्ला परिवार की कड़वाहट कुछ ही महीनों में खत्म हो गई। दोनों परिवारों में रिश्ते सामान्य हो गए। Farooq Abdullah उसके बाद कई बार सचिन के साथ राजनीतिक मंच पर नजर आए। शादी के दिन अब्दुल्ला परिवार का नहीं होना यही जाहिर भी कर रहा था। शादी के समय सचिन एक बहुराष्ट्रीय कंपनी में काम कर रहे थे। शादी के कुछ महीनों बाद लोकसभा चुनाव हुए। सचिन को राजनीति में आना पड़ा। उन्होंने rajasthan की दौसा सीट से चुनाव लड़ा। 26 साल की उम्र में वो बड़े अंतर से जीत हासिल कर लोकसभा पहुंच गए। यूपीए टू सरकार के कार्यकाल में वो कॉर्पोरेट मामलों के मंत्री भी बनाए गए। धीरे धीरे Sachin Pilot बिजी होते गए। शायद परिवार और पत्नी के लिए समय कम होता जा रहा था। ये कहा जाता है कि सारा का सचिन का राजनीति में सक्रिय होना कहीं ना कहीं उनके रिश्ते पर असर डाल रहा था, क्योंकि जब दोनों ने शादी की तब दोनों ने ही राजनीति से दूर ही रहने की बात सोची थी। जब सचिन साल 2014 में rajasthan congress का प्रभार लेकर वहां गए और बुरी तरह बिजी हो गए, उसने भी पति पत्नी के रिश्ते और सूझबूझ पर खराब असर डाला। उसी बीच बात इतनी बिगड़ गई तो दोनों में दूरी आने लगी, मतभेद होने लगे और फिर नौबत ये आ गई कि दोनों को एक दूसरे से तलाक लेना पड़ा।